भगवान mahaveer के प्रमुख शिष्य गौतम भगवान mahaveer से प्रश्न करते हैं कि भगवान आने वाले घोर कलयुग में क्या होगा, कैसा वातावरण होगा और कैसे लोग होंगे। तो भगवान जवाब में बताते हैं कि इस कलयुग या पांचवें आरे के पूर्ण होने पर इक्कीस हजार वर्ष का छठा आरा या घोर कलयुग प्रारंभ होगा। इस आरे में यानी इस kaal chakra के विभाग में आयु घटते घटते बीस वर्ष की और शरीर की ऊंचाई एक हाथ की रह जाएगी। शरीर में आठ पसलियां होगी। अपरिमित आहार की इच्छा होगी। रात्रि में शीत और दिन में ताप अत्यंत प्रबल होगा। मनुष्य बिलों में रहेंगे। गंगा सिंधु नदियां सांप के समान बांकी गति से बहेगी। गाड़ी का आधा पहिया डूबे उतनी ही इन समुद्रों की गहराई होगी। मछली आदि जलचर जीव बहुत होंगे, जिन्हें मनुष्य पकड़कर नदी की रेत में गाड़ देंगे और शीत और गर्मी के योग से पक जाने पर लूट कर खा लेंगे। मृतक मनुष्य की खोपड़ी में वे लोग पानी पिएंगे। जानवर मरी हुई मछलियों आदि की हड्डियां खाकर जीवन यापन करेंगे। मनुष्य दीन, हीन, दुर्जन, रुग्ण, अपवित्र, आचार विचार से हीन होगा। धर्म से हीन और दुख ही दुख में अपनी आयु व्यतीत करेगा। छः वर्ष की आयु वाली स्त्री संतान का प्रसव करेगी। इन सब कारणों से इस आरे का नाम दुष्म दुष्मा होगा। तो ये थी संक्षिप्त जानकारी आने वाले घोर कलयुग की। आज का प्रश्न है कि kaal chakra के कौन से विभाग में तीर्थंकरों का जन्म होता है? कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।